नमस्कार दोस्तों, सनातन धर्म में माता दुर्गा को आदि शक्ति, जगत जननी, जगदम्बा भी कहा जाता है। इनके नौ मुख्य रूप हैं, जिनकी विशेष पूजा और साधना नवरात्रि के दौरान की जाती है। इन नौ रूपों को पापों का नाश करने वाला माना जाता है। ऐसे में दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो घटना मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ, इसे सुनने के बाद आपका मन माता रानी की भक्ति में डूब जाएगा। लेकिन उससे पहले सभी माता रानी के भक्त कमेंट सेक्शन में पूरे मन से, सच्ची श्रद्धा से माता रानी को याद करते हुए ज़रूर लिख दें, जय माता दी। दोस्तों, माता रानी का आशीर्वाद और कृपा दृष्टि आप पर और आपके परिवार पर सदैव बनी रहेगी। सो प्यारे दोस्तों, जो घटना मैं आपको बताने वाली हूँ, ये घटना ममता नाम की लड़की की है, जिसकी उम्र महज 20 साल की होगी। ममता बचपन से ही धर्म कर्म के कामों को पूरी लगन से करती और उसकी आस्था भगवान के प्रति हमेशा से अधिक थी। इतना ही नहीं, वो किसी गरीब को देखती तो उसे खाली हाथ जाने नहीं देती और अन्य लोगों की मदद भी करती। ममता हर साल सर्दी के मौसम में लोगों को पुराने कपड़े दान में देती थी और साथ ही उनको खाने पीने की चीज़ें भी देती थी। भले ही ममता के पास कुछ ना हो, लेकिन वो हमेशा से ही दूसरों की मदद के लिए तत्पर रहती थी। समय बीतता गया और एक बार छठ पूजा का पर्व आया, जिसको ममता भी मानती थी। छठ पूजा से एक दिन पहले अचानक से मूसलाधार बारिश होना शुरू हो गई। इसके बाद अगले दिन जब छठ पूजा शुरू हुई तो मौसम ठीक ठाक हो गया और अच्छी खासी धूप भी निकल आई थी। आप जानते होंगे कि छठ पूजा का पर्व तीन दिनों तक मनाया जाता है। छठ पूजा के तीसरे दिन जब ममता पास की नदी में छठ मैया की पूजा करने पहुँची तो वहाँ पर उसके साथ एक ऐसा हादसा घटित हुआ, जिसके बाद ममता की पूरी दुनिया ही पलट गई। जी हाँ दोस्तों, उस दिन मौसम भी काफ़ी बिगड़ा हुआ था। आसमान पर काले बादल छाए हुए थे और बिजली की गड़गड़ाहट के बीच सभी श्रद्धालु नदी में छठ मैया की पूजा अर्चना कर रहे थे। छठ पर्व के दौरान नदी में लोगों की भीड़ अधिक थी, जिस कारण नदी में धक्का मुक्की का माहौल बना हुआ था। वहीं लोगों की सुरक्षा के लिए सुरक्षा दलों को तैनात भी किया गया था। ऐसे में ममता भी छठ मैया को जल अर्पित करने के लिए नदी में खड़ी हुई। देखते ही देखते वो नदी के बीचों बीच पहुंचकर पूजा करने के लिए खड़ी हो गई। अचानक से बारिश तेज हुई और नदी के पानी का बहाव तेज हो गया, जिससे ममता बहते हुए दूर किसी जगह पर पहुँच गई। ममता को तैरना नहीं आता था, जिसकी वजह से वो नदी के बहाव में बहती हुई कहीं दूर चली गई और धीरे धीरे नदी के अंदर समाने लगी। तभी ममता को लगा कि वो अब नहीं बचेगी और उसकी मौत अब निश्चित है, लेकिन फिर भी वो मन ही मन माँ दुर्गा का नाम जपने लगी और उनसे कहने लगी कि हे माँ, मेरे प्राण बख्श दो। कुछ ही देर में ममता को पानी के ऊपर एक छोटी लड़की दिखाई दी, जिसने अपना हाथ ममता को बचाने के लिए बढ़ाया हुआ था। काफ़ी देर तक नदी के पानी में रहने से ममता की आँखें बंद होने लगी। उसने अपना हाथ उस लड़की के हाथ में दे दिया। फिर उस लड़की ने ममता को पानी से बाहर निकाला और नदी किनारे छोड़ दिया। इसके बाद कुछ देर में उस नदी के किनारे गाँव के कुछ लोग वहाँ आए और ममता को किनारे पर पड़ा देखकर शोर मचाने लगे।
देखते ही देखते वहाँ भीड़ इकट्ठी हो गई और ममता को भी होश आ गया। गाँव वालों के पूछने पर ममता ने अपना नाम पता बताते हुए सारी घटना बताई कि कैसे वो छठ पूजा के दौरान पानी में बहते हुए यहाँ तक पहुँच गई और किसी लड़की ने उसको पानी से बाहर निकालकर उसकी जान बचाई है। लेकिन गाँव वालों ने बताया कि तुम अकेले थी, अब वो लड़की कहाँ है? काफ़ी सोचने के बाद ममता को समझ आया कि वो कोई और नहीं थी, स्वयं माँ दुर्गा ने एक बच्ची के रूप में आकर उसकी जान बचाई है और माता यहाँ से अब जा चुकी है। कुछ देर बाद ममता के घर वालों को इस घटना की सूचना पुलिस द्वारा दी गई और फिर ममता खुशी खुशी अपने घर वापस चली गई। साथ ही दोस्तों, जो भक्त माता रानी को सच्चे दिल से याद करते हैं, उनकी पूजा पाठ करते हैं, माता रानी उन्हें कभी भी कष्ट नहीं आने देती, उनके जीवन में आने वाली हर मुसीबत टल जाती है। अम्बे माँ तभी खुश होती जब हम उनके नियमों का पालन करने के लिए प्रयास करते हैं। क्या आप जानते हैं कि ज्ञानी पुरुष हमेशा सभी देवी देवताओं के नियमों का पालन करते हैं। ज्ञानी कभी भी उनके किसी भी नियमों को तोड़ते या उनका उल्लंघन नहीं करते और वो हमेशा उनका सम्मान करते हैं। कोई भी महत्वपूर्ण काम करने से पहले उनकी आज्ञा लेते हैं। यही कारण है कि तीनों देवियों अर्थात देवी अंबिका, देवी सरस्वती और देवी लक्ष्मी हमेशा ज्ञानी से प्रसन्न रहती हैं। उन्हें हर समय उनके आसपास मौजूद रहकर अपार रक्षण करती हैं। ज्ञानी पर सभी देवताओं की कृपा निरंतर बरसती है और सदैव उनके साथ रहती है। जगत कल्याण के कार्य में अंतहीन सहाय करते हैं। ऐसे में तब क्या हुआ दोस्तों, जब एक किसान भक्त की रक्षा करने आई खुद माँ दुर्गा। दोस्तों, राजस्थान के गाँव में एक गरीब किसान रहा करता था। एक दिन उस किसान को अपने किसी काम से दूसरे गाँव जाना था। वो सुबह जल्दी उठकर माँ दुर्गा की पूजा कर गाँव के लिए निकल गया। अपने गाँव से दूसरे गाँव जाने के लिए उसे पहाड़ी को पैदल ही पार करना था। शाम के समय अपना कार्य खत्म कर वो वापस अपने घर की ओर निकल गए। उस पहाड़ी को पार करते समय उस व्यक्ति का पाँव फिसल गया और वो व्यक्ति पहाड़ी के नीचे गिरने लगा। गिरते हुए उसने वहाँ पर एक पेड़ को पकड़ लिया, परंतु ऊपर आने में वो असमर्थ था। वो चिल्ला चिल्ला कर किसी को अपनी मदद के लिए बुलाने लगा, पर वहाँ उसकी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं था। तभी वहाँ एक छोटी बच्ची आई और उसने आवाज़ देकर पूछा, कौन है आप? आप नीचे क्या कर रहे हैं? कैसे गिर गए आप नीचे? तब उसने बताया कि मेरा पैर फिसल गया और मैं नीचे गिर गया हूँ। तुम भाग कर जाओ और किसी को बुला लाओ मेरी मदद के लिए। उस लड़की ने कहा, किसी को बुलाने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको खुद ऊपर खींच सकती हूँ। और उस बच्ची ने उसे पकड़कर ऊपर खींचने की कोशिश की। उस व्यक्ति ने उस बच्ची से कहा कि मैंने तुम्हारी चुनरी को पकड़ लिया है, परंतु तुम मुझे ऊपर खींच नहीं पा रही हो। उस लड़की ने उन्हें खींचना शुरू किया। उस व्यक्ति को जैसे ही उसने ऊपर खींच लिया, उस व्यक्ति ने उस बच्ची का धन्यवाद दिया और उससे पूछा, तुमने कैसे अकेले मुझे ऊपर खींच लिया? छोटी बच्ची ने उत्तर दिया, अरे ये तो मेरा कार्य है, जो मेरा है, मेरे अपने हैं, मुझे उनकी रक्षा तो करनी ही पड़ेगी ना। ये कहते ही वो बच्ची ना जाने कहाँ गायब सी हो गई। तब उस व्यक्ति को मालूम हुआ कि ये कोई और नहीं बल्कि साक्षात माँ दुर्गा ही थी, जो एक बच्ची का रूप धारण कर उसके प्राणों की रक्षा करने आई थी।
वापस घर गया, गांव वालों को सारी बातें बताई। सबने उसका फिर से उपहास उड़ाया और उसकी बात पर किसी ने भी यकीन नहीं किया, लेकिन वो जानता था कि ये मजाक नहीं है, सच में माँ दुर्गा आई थी और उसकी जान की रक्षा की थी। वापस भाग कर वो मंदिर गया, माँ से कहा कि माँ, आपने आज तक मेरी सारी इच्छाएं पूर्ण की हैं, इस इच्छा को पूर्ण करने के लिए मैं सदैव आपका आभारी रहूँगा। और व्यक्ति हमेशा हमेशा के लिए माँ दुर्गा का उपासक बन गया। दोस्तों, हिंदू धर्म में देवी दुर्गा की अहम भूमिका है। लोग माता रानी की पूजा बहुत श्रद्धा भाव से करते हैं। माँ देवी के प्रमुख पहलुओं में से एक के रूप में पूजा जाता है। देवी आदि देवी या ब्रह्मांड की निर्माता हैं। वो सर्वोच्च ऊर्जा है जहाँ से अन्य सभी ऊर्जा शाखाएं निकलती हैं। दुर्गा की ऊर्जा इसी देवी का एक पहलू है। आमतौर पर हिंदू देवी दुर्गा को सुरक्षा, मातृतत्व और शक्ति से जोड़ा जाता है, लेकिन कभी-कभी और कुछ ग्रंथों में वो विनाश और युद्ध से भी जुड़ी होती हैं। वो हिंदू धर्म के भीतर सबसे व्यापक रूप से पसंदीदा देवताओं में से एक है। हिंदू किंवदंती के अनुसार दुर्गा को मूल रूप से राक्षस महिषासुर को हराने के लिए बनाया गया था, क्योंकि एक महिला ही उसे हरा सकती थी। इस तरह वो युद्ध और सुरक्षा दोनों से जुड़ी रही। उन्हें अक्सर कई भुजाओं वाली एक खूबसूरत महिला के रूप में चित्रित किया जाता है, जिनमें से प्रत्येक शेर या भाग पर सवार होकर हथियार चलाती वो दिखाई देती हैं। सो प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मुझे पूरी उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में बताया गया वाक्य आपको बेहद अनमोल और अच्छा लगा होगा, जिसे सुनने के बाद आपका मन भी भक्ति में हो गया होगा। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।